हेमन सरकार ने राची के सुक्रहुट्टू में बनाए जा रहे ट्रांस्पोर्ट नगर का विरोध करते वे मजदूर यूनियन ने हरताल की घोशना कर दी है समवादाता समेलन के दोरान जहारखन प्रगतिशील मजदूर यूनियन के बैनर तले यह निर्णा लिया गया है टेम्पो एवं वेपारी वर्ग के लिए बस पड़ाओ की विवस्था सहित विविन मांगो के साथ हरताल की घोशना की गई है प्रगतिशील मजदूर यूनियन के अध्यक्ष सुनील सिंग चोहान ने इसकी जानकारी देते वे यह कहा कि इस हरताल से आम जनों को तो परिशानी होगी ही साथ ही सरकार को भी राजस्व का नुकसान होगा इसकी तमाम जिम्मेवारी सरकार की होगी प्रिस्टी करता हैं कि जो सरकार में 40 सक्रवना वो ना काफी है हमें माच कम से कंदो सो कारश्यते के लिए और सौ एकर कम स्कुम मजदूर की आवासी बेस्ता अरनमोलिक सुदाओं के चाहिए हमारे मुझ की बियो दिये चालीस एकर में यह है, सरकाल की जो हमने मीडिया के देखा है, 424 तक को खड़े करने की और 16 ट्रांस्पोर्ट के आफिस, जबकि राची में 2000 तक परड़े आते हैं और राची में 600 से ऊपर ट्रांस्पोर्ट के आफिस से जहे हैं, आपके विरोद और हर्तार से क्या कुछ 7 माल के स्वागरी का ओग मन है। आनिक स्वागरी के द्यूंइंड़क जो भी उसिदीक जो को सब स्सक्राइब होई तो है, रंडिती की है कि हम स्वें में गिर्वत में कि जबतास तरकार हमारी बात नहीं सुनती है तब तक हम लोग अपना कार बंद करके रखेंगे लेवर यूनियन जो अपना पूरा समिक जो भी ट्रांस्पोर्टर माल वाहक जो भी है है ने काट चले के मल्टी पर मल्टी एक्सल्टर्ट सभी का आवागमन से माल की लदाई उत्राई परचान जबात नहीं करें है माल की लदाई उत्राई तरकी माल की मुझी बंद रही है नीजविन के लिए रांची से संधाक रेपॉर्ट